आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question is name the kingdoms of three kingdom system classification. हमें three kingdom system of classification के बारे में बताना है और उनके किंगडम्स भी बताने हैं। तो यहाँ पर three kingdom system of classification में सभी लिविंग्स को, सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को थ्री किंगडम में डिवाइड किया गया है। ओके, अब यहाँ पर सबसे पहले जान लेते हैं ये three kingdom system of classification किसने दिया था। तो इसे दिया था साइंटिस्ट अर्नेस्ट हैकल ने। ओके, साइंटिस्ट अर्नेस्ट हैकल ने three kingdom system of classification दिया था इन द ईयर ऑफ 1860। अब यहाँ पर इन्होंने सभी लिविंग को तीन किंगडम में बांटा था और ये तीनों किंगडम है। सबसे पहले इन्होंने रखा क्या, एनिमेलिया। ओके, एनिमेलिया में इन्होंने सभी एनिमल्स को प्लेस किया था। ओके, सभी एनिमल्स को प्लेस किया। दूसरा जो किंगडम था इनका वो था क्या, प्लांटी। ओके, अब प्लांटी किंगडम में इन्होंने सभी प्लांट्स को रखा था। ओके, सभी प्लांट्स को रखा। एंड तीसरा जो किंगडम था इनका ये था प्रोटिस्टा। ओके, अब प्रोटिस्टा किंगडम में इन्होंने सभी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को रखा था। ओके, इन्होंने इसमें सभी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म को रखा था। ओके, तो ये इनके तीन किंगडम है, Animalia, Plantae and Protista.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।